तो दोस्तों अगर आप भी ये पता करना चाहते हैं कि आपके voteridcard में आपका कौन सा mobile number link है, तो बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, जिसके जरिए आसानी से आप ये पता कर सकते हैं कि आपके voteridcard के साथ आपका कौन सा mobile number link है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो अगर आप भी ये जानना चाहते हैं कि आपके voteridcard में आपका कौन सा mobile number link है, तो उसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में प्ले स्टोर अपना ओपन कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च बॉक्स में यहाँ पर आपको टाइप करना है voter helpline. Voter helpline आपको एप्लीकेशन यानी टाइप करना है और वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन में देख सकते हैं, ये एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आप उसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके के इंटरफेस आपके सामने भी इस एप्लीकेशन का दिखाई देगा, जहां पर आपको अपना मोबाइल नंबर और एक पासवर्ड डालने के लिए बोला जाएगा। अगर पहले से आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा तो अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालकर सेंड ओ टी पी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पर ओ टी पी भेजा जाएगा। उस ओ टी पी को एंटर करके आप लॉगिन कर लेंगे। लेकिन पहली बार आए हैं, यहाँ पर नया है, तो यहाँ पर न्यू यूज़र वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कोई सा भी एक नंबर यहाँ पर यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद सेंड ओ टी पी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके नंबर पर ओ टी पी भेजा जाएगा, उस ओ टी पी को एंटर करेंगे, अपना नाम एंटर करेंगे, उसके बाद एक पासवर्ड बना लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड इंटर करके लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद इस तरीके से इस एप्लीकेशन का डैशबोर्ड नजर आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड एपिक का ऑप्शन दिया गया है। अगर अपना अपना नया voteridcard आपको अप्लाई करना है तो वोटर रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नया voteridcard apply कर सकते हैं। इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब अपना मोबाइल नंबर आपको पता करना है कि आपका जो मोबाइल नंबर है आपके voteridcard में कौन सा link है, तो उसके लिए यहाँ पर आपको जो पहला ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है डाउनलोड एपिक, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से इंटरफेस होगा। तो सबसे ऊपर ऑप्शन दिखाई दे रहा है yes I have EPIC number, आप इस ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आपका voteridcard का नंबर है उसे आप यहाँ पर डाल लेंगे। नीचे आप स्टेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो भी आपका स्टेट होगा अपना स्टेट यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फेस डिटेल्स का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फेस डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो जिसका भी voteridcard आपने यानी डाला हुआ है voteridcard number, उसका डिटेल्स आपके सामने आ जाएगा। और जो भी आपका मोबाइल नंबर link होगा आपके voteridcard के अंदर, नंबर का लास्ट फोर डिजिट भी यहाँ पर शो हो जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर मोबाइल नंबर का लास्ट फोर डिजिट शो हो रहा है। तो इस तरीके से बिल्कुल ही आसानी से अगर आपको ये पता करना है कि आपके voteridcard में आपका कौन सा mobile number link है, तो आसानी से इस तरीके से पता कर सकते हैं।